कहते हैंं हलो फ्रेंट्स आज हम क्लास 12 से टॉंपेट डिकाइस करेंगे यह ड्यारेक्षिन-कॉसाइन अन ड्यारेक्षिन-ेशिईव आज इस इस टॉपिक में ही आपको कोई एग्याडेट्श शॅल हम दियार्क्षिन कोसाइन क्या होते हैं ratios क्या होते हैं, कैसे नहीं find out किया जाता है, पूरा जो concept है, वो बताएंगे तो चलिए देखते हैं, क्या है direction cosine and direction ratios, ठीक है उससे लिए मैं एक चीज बनावा तो जहां से देखें यह मेरा x-axis, यह मेरा y-axis और यह मेरा z-axis माली कि मैंने एक vector बनाया, नाम रखा मैंने op vector, ठीक है, यह जो op vector है, यह x-axis के साथ माली ज़र alpha का angle बनाता है, y-axis के साथ beta का angle बनाता है, और z-axis के साथ dava का angle बनाता है, ठीक है तो कैसे find out कर सकते हैं, direction cos, अब direction cos को denote किया जाता है, l, m और n से, ठीक है small element हमें direction cos बताते हैं, यह represent करने का तरीका है, और cos बता, cos बता, cos बता, cos बता ही full form होता है, cos sin, ठीक है, तो l को denote किया जाता है, cos alpha से, n को denote किया जाता है, cos बता से, और n को denote किया जाता है, cos γामा से, ठीक है, और यह alpha meter γामा क्या है, उस particular vector का x-axis, y-axis और z-axis के साथ inclination angle है, ठीक है, तो अगर आपको, आपके vector का inclination angle गिवन है, तो directly, direction cos बता जाल जा सकते है, formula आपके सामने हमने लिख दिया है, अब माह लिचें कि आपको, direction cos निकाल ले हैं, लेकिद inclination angle नहीं जीवन है, तो देखते है, क्या जीवन है, आपको इसकी जगे जीवन है, direction ratios, इनको किसे denote करते, इसमें, small a, b और c से denote करते हैं, तो direction ratios जीवन हो, तो direction cos ब L का कौन होता है, a upon under root a square plus b square plus c square, m is equal to b upon under root a square plus b square plus c square, and n is equal to c upon under root a square plus b square plus c square, तो ये दूसर तरीका हुआ, direction cos निकाल लेका, जब direction ratios गिवन होते हैं, अब एक तरीका और है, कि माल लीजे, आपको direction ratios भी नहीं गिवन है, आपको passing to the point गिवन है, क्या, x1, y1 और z1, दूसरा point गिवन है, x2, y2, और z2, और अब मैं आपसे कहूँ कि, आप मुझे direction cos निकाल के बिखाई है, that is, lmn, small element, तो passing to the point है, सबसे पहले आप निकाल जबते हो, direction ratios, भो कैसे निकालते है, x2 minus x1, y2 minus y1, and z2 minus z1, तो सबसे पहले आप में अपने direction ratios निकाले, अब जब आपके पास direction ratios आजाएंगे, तो direction ratios आजाएंगे, तो direction cos निकालने का formula हमें पता है, और यहा हमें आपको बता देता हूं, कि n2 plus n2 plus n2 is equal to 1, एक deviation आपको और यूज़ करना है, यह तो यह तरीका था direction ratios और direction cos को find out करना, हमारे viewers को, अगर हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो आप हमें subscribe कर सकते हैं, आप comment share, like कर सकते हैं, आप अपना query भी सकते हैं, हमारा email id नीचे ल एको आए